Hello friends, uh, today we are talking about the Euler's method and Euler's modified method. Uh, आज का मैंने लेक्चर uh, जो है वो हिंदी में तैयार किया है बिकॉज कुछ स्टूडेंट को लैंग्वेज प्रॉब्लम हो रही है। Uh, आज हम Euler's Method और Euler's Modified Method का डेरिवेशंस करेंगे। इस पे बेस्ड हम क्वेश्चंस आज सोल्व नहीं करेंगे हम, ठीक है। ऐसा इसलिए बिकॉज कुछ स्टूडेंट डेरिवेशंस में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, डिटेल में पढ़ना नहीं चाहते हैं, जस्ट फार्मूला और उस पर बेस्ड क्वेश्चन में उनका इंटरेस्ट होता है। तो इन दोनों मेथड पर बेस्ड क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में सोल्व करेंगे। आ, लेकिन जो स्टूडेंट डिटेल में पढ़ना चाहते हैं आ, उन्हें इस वीडियो से कुछ सीखने को मिल सकता है। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम Euler's Method का derivations. Let the first order and first degree differential equation is dy by dx equal to f of x comma y with y of x naught equal to y naught. Okay. Uh, it is the general form of first order and first degree differential equations. Uh, ये जो आपको कंडीशन दे रखी है y of x naught equal to y naught, इस कंडीशन को हम कहते हैं initial conditions. This conditions is known as initial conditions. इसका मतलब क्या है, आपको दे रखा है y की वैल्यू आपको दे रखी है y नॉट, कब, जब x की वैल्यू क्या हो, x नॉट हो, right. Now by Euler's method uh, we have to find the value of ym of y at xm of x, right. For example आपको इनिशियल कंडीशन ये दे रखी है uh, y of 1 equal to 3, ठीक है। uh, इसका मतलब क्या है, इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हो, uh, y is equal to 3 at x equal to 1, और आपको फाइंड करना है y of 3 पर y की वैल्यू फाइंड करना है। मीन्स क्या फाइंड फाइंड करना है आपको, it means you have to find value of y at x equal to 3, ठीक है। तो ये आपकी इनिशियल कंडीशन है x equal to 1, x equal to 1 पर आपको y की वैल्यू दे रखी है और x equal to 3 पर आपको y की वैल्यू फाइंड करना है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपकी इनिशियल कंडीशन है। एक्स की जिस वैल्यू पर हमें y की वैल्यू फाइंड करना है वो हमारी एक्स की जो है लास्ट वैल्यू कहलाएगी, फाइनल वैल्यू, ठीक है। तो इन दोनों वैल्यू के हेल्प से हम एक इंटरवल डिफाइन करेंगे वन कामा थ्री। अब इस इंटरवल को हम डिवाइड करेंगे इक्वल नंबर ऑफ पार्ट्स में, राइट। तो फॉर्मूला क्या होता है इसका, लास्ट वैल्यू क्या है 3 माइनस इनिशियल वैल्यू, और डिनोमिनेटर में हम वो वैल्यू लिखेंगे जितने पार्ट्स में हमको डिवाइड करना है, ठीक है। तो जितने ज़्यादा पार्ट्स होंगे आप आंसर उतना ज़्यादा एक्यूरेट होगा यहाँ पर, ठीक है। तो इसको फॉर एग्जाम्पल हम 4 पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं यहाँ पर, तो इसकी वैल्यू आएगी पॉइंट फाइव।
राइट। तो आप वन कामा थ्री इंटरवल को पॉइंट फाइव की लेंथ में डिवाइड करोगे यहाँ पर। जैसे फॉर एग्जांपल, आ, ये आपका वन है, तो इसको हम पॉइंट फाइव की लेंथ में डिवाइड करें, one point five, two, two point five, three. हर पार्ट्स की लेंथ कितनी है, पॉइंट फाइव। तो इसको हमने फोर पार्ट्स में डिवाइड किया यहाँ पर। ये फर्स्ट पार्ट है, ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड पार्ट एंड ये फोर्थ पार्ट। इसी कॉन्सेप्ट को हम जनरलाइज कर रहे हैं। So we divide the interval x m minus x naught. X m पर एक्स एम क्या है, एक्स एम पर आपको वाई की वैल्यू फाइंड करना है और एक्स नॉट आपको दे रखा है, एक्स नॉट पर वाई की वैल्यू आपको दे रखी है यहाँ पर, ठीक है। तो इन दोनों की हेल्प से हमने एक इंटरवल कंस्ट्रक्ट किया है x naught comma x m, जैसे हमने यहाँ पे किया था वन कामा थ्री। तो अब इस इंटरवल को हम डिवाइड कर रहे हैं, जैसे हमने यहाँ पे डिवाइड किया था three minus one, so x m minus x naught को हम डिवाइड कर रहे हैं इनटू एम इक्वल पार्ट्स में। तो फॉर्मूला क्या होगा इसका, x m last value minus first value divided by जितने पार्ट्स में हमको डिवाइड करना है। फॉर एग्जांपल हमको यहाँ पर एम पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक है। तो यहाँ से हमें मिलेगा हर पार्ट्स की लेंथ हमें यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। फॉर एग्जांपल वो क्या है, एच है, right. It means we can write x m is equal to, क्या लिख सकते हैं हम, x naught plus m h, right. For example for m is equal to 1, we get x1 is equal to x naught plus h, ठीक है। Similarly for m is equal to 2, we get x2 x naught plus 2h. M is equal to 2, so x2 is equal to x naught plus 2h. एक ग्राफ जैसे फॉर, एक कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल ये आपको इनिशियल कंडीशन दे रखी है यहाँ पर, एक्स नॉट पर वाई की वैल्यू दे रखी है, क्या है, वाई नॉट है। तो ये लेंथ हमारी कितनी होगी, it is y naught, right. देखिए यहाँ पर हम हमारे पास इनिशियल कंडीशंस और ये इक्वेशंस के अलावा क्वेश्चन में हमें कुछ नहीं दे रखा होगा यहाँ पर, ठीक है। और हमें क्या फाइंड करना है यहाँ पर, y की वैल्यू फाइंड करना है, ठीक। तो ये है हमारा solutions curve, is known as solution curve. ये हो सकता है आपको इस फॉर्म में मिल जाए, y is equal to f of x के फॉर्म में आपको एक कर्व मिल सकता है यहाँ पर, ठीक है। और किस पॉइंट पर हमें y की वैल्यू फाइंड करना है, हमें फाइंड करना है y की value at x equal to x m पर हमें y की वैल्यू फाइंड करना है। ये आपका क्या है, वाई एम है। तो हमने क्या किया यहाँ पर एक्स नॉट और एक्स एम, ये जो इंटरवल है इसको हमने डिवाइड किया है कितने पार्ट्स में, एम इक्वल पार्ट्स में हमने इसको डिवाइड किया है यहाँ पर, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये आपका एक्स वन है और ये पॉइंट क्या है आपका वाई वन। सिमिलरली आपको यहाँ से मिलेगा एक्स टू और ये पॉइंट है वाई टू, ठीक है। एक्स वन अगर इस फॉर्म से अगर हम इसको देखेंगे तो एक्स, हर पार्ट की लेंथ कितनी है, एच है, ठीक है। सो एक्स वन को हम इस टाइप से भी लिख सकते हैं, एक्स नॉट प्लस एक्स, ये डिस्टेंस कितनी है, एक्स नॉट है, तो एक्स वन कितना होगा, x naught plus h. Similar you can find x two, x two is x naught plus two h, ये एक्स टू है, तो x naught plus two h, right. इसको आप इस टाइप से भी लिख सकते हो, x two is equal to, we can also write x one plus h, x one में एच कर, एच ऐड कर दो तो आपको एक्स टू मिल जाएगा यहाँ पर, ओके। अब इसी डायग्राम को हम जूम करके हम देख रहे हैं इसको आगे। आ, तो इसी ग्राफ को मैंने एक्सप्लेन करके यहाँ पे लिखा है। ये हमारा एक्स नॉट है, ये एक्स वन है ना, ये एक्स नॉट एक्स वन को यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन किया है यहाँ पर। आ, ये हमारा वाई नॉट है और ये हमारा सॉल्यूशंस कर्व है, राइट। आ, एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर आप ध्यान, ध्यान रखिए कि कर्व के आ, अगर किसी भी पॉइंट पर अगर हमें कर्व का स्लोप फाइंड करना है तो उसे तो स्लोप फाइंड करेंगे बहुत सारे मेथड है। एक मेथड तो ये है कि आप अगर आपके पास कर्व की इक्वेशन है तो उसको आप डिफ्रेंशिएट कर दो, means d by d x find करो और जिस पॉइंट पर आपको स्लोप फाइंड करना है वो पॉइंट उसमें पुट कर दो। बट यहाँ पर तो क्वेश्चन में आपको डायरेक्ट आपको डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में आपको इक्वेशन दे रखी d y by d x equal to f of x comma y, okay. अब तो आपको डिफरेंशिएशन करने की जरूरत नहीं, जस्ट आपको यहाँ पर क्या पॉइंट पुट करना है आपको, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया, आप स्लोप आप कैसे फाइंड कर सकते हो, आप स्लोप फाइंड करने का फॉर्मूला क्या होगा, m is equal to, generally slope को हम रिप्रेजेंट करते हैं एम से, तो फंक्शन को आप डिफ्रेंशिएट करोगे एक्स के रिस्पेक्ट में, जिस भी पॉइंट के पॉइंट पर आपको स्लोप फाइंड करना है उस पॉइंट पर आप इसकी वैल्यू फाइंड कर लो। और एक और दूसरा तरीका क्या है, जिस भी पॉइंट पर आपको स्लोप फाइंड करना है, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे स्लोप फाइंड करना है पॉइंट ए पर, राइट, इसको मैंने पॉइंट ए दिया है, तो उस पॉइंट पर हम एक टेंजेंट ड्रा करेंगे यहाँ पर, जैसे अभी मैं एक टेंजेंट ड्रा कर रहा हूँ यहाँ पर, राइट, ये मैंने एक टेंजेंट ड्रा करी है। तो टेंजेंट जो है एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल क्रिएट करती है थीटा का, हमने सपोज किया है वो एंगल क्रिएट करी है थीटा, राइट, तो m is equal to tan theta B slope को रिप्रेजेंट करेगा यहाँ पर, ठीक है। तो इस मेथड से भी हम कर्व का किस भी पॉइंट पर हम स्लोप फाइंड कर सकते हैं यहाँ पर, ओके।
आ, तो ये पॉइंट क्या है हमारा y1 है, ये हमारा एक्चुअल पॉइंट y1 है, लेकिन जब हम Euler's Method से आ, इसका सॉल्यूशन फाइंड करेंगे तो हमें y1 ये मिलेगा, राइट। ठीक है, इसका मतलब क्या है, ये क्या है आपकी एरर है, यहाँ पर ये हमारी एरर है, और ये जो है हमारी यहाँ से यहाँ तक ये जो है it is our actual length, लेकिन हमें Euler's Method से क्या मिली है, ये लेंथ मिली हमें, ठीक है। तो ये इसमें क्या है, एरर है, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी, वाई नॉट है, तो ये डिस्टेंस कितनी होगी है, y one minus y naught, ठीक है, बिकॉज Euler's Method से हमें ये लेंथ मिली, जबकि एक्चुअल लेंथ क्या है, ये एक्चुअल लेंथ है यहाँ पर, ठीक है। तो लेकिन इस एरर को हम मिनिमाइज कर सकते हैं नंबर ऑफ इंटरवल्स को हम इंक्रीज करके, जितना जितने ज़्यादा नंबर ऑफ इंटरवल्स होंगे आपकी एरर्स उतनी ही कम होगी यहाँ पर, राइट। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस में आपको ऑलरेडी दे रखा है विथ इनिशियल कंडीशंस। इनिशियल कंडीशन क्या है, y of x naught is equal to y naught, right. तो जैसा मैंने आपको बताया फंक्शन को डिफरेंशिएशन करके भी आप स्लोप फाइंड कर सकते हो, और ऑलरेडी हमें क्वेश्चंस में dy by D x दे रखा है, ठीक है। तब अब अगर हमें स्लोप फाइंड करना है पॉइंट ए पर, so slope of tangent at x naught comma y naught, point A के कोऑर्डिनेट क्या है, x naught comma y naught, right. तो क्या होगा पॉइंट ए पे slope, we can write f of x comma y. जैसा मैंने आपको बताया है स्लोप हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, डिफरेंशिएशन कर दो आप, आपके पास अगर ये y है तो उसको आप डिफरेंशिएट कर दो, means d by d x find करो, और क्वेश्चन में हम, हमें already d by d x की वैल्यू दे रखी क्या है वो f of x comma y, और किस पॉइंट पर हमें स्लोप फाइंड करना है, पॉइंट ए पर, सो एट पॉइंट ए, ठीक है। और इसी स्लोप को हम ऐसे भी फाइंड कर सकते हैं, चाहो तो आप एक टेंजेंट ड्रा करो और उसका टेन थीटा भी उसी पॉइंट पर कर्व का स्लोप को रिप्रेजेंट करेगा। So you can also find slope like this, we can find tan theta, right. So f of x comma y at point A, now point A के कोऑर्डिनेट क्या है, x naught comma y naught, so you can write f of x comma y at x naught comma y naught which is equal to क्या होगा, f of x naught comma y naught, x और y को रिप्लेस कर दो x naught comma y naught से, so you get tan theta. Okay, now f of x naught comma y naught, Now in triangle, for example it is your point P. Now in triangle, uh, PA, this is your point C for example. Now in triangle PAC, tan theta की वैल्यू क्या होगी? Tan theta क्या होता है? Tan theta is perpendicular upon base. Now this perpendicular upon base, so we can write y1 minus y0 divided by h. So y1 minus y0 divided by h, or you can write y1 is equal to y0 plus h into f of x naught comma y naught. ठीक है, so it is our first approximations, first approximations, right? ठीक है, सिमिलरली हम y2 भी फाइंड कर सकते हैं। Y2 कैसे फाइंड करेंगे? अभी हमने पॉइंट ए पे टेंजेंट ड्रा करी है, है ना, y not पे हमने टेंजेंट ड्रा करी है। अब आप पॉइंट सी पे टेंजेंट ड्रा करके y2 फाइंड कर सकते हो आप, राइट। तो y2 क्या मिलेगा हमें? y2 y1 plus h f of x one comma y one. तो इसी को हम आगे जनरलाइज कर सकते हैं। हमें y2 फाइंड मिला है, उसके बाद हम y3 फाइंड कर सकते हैं, y4, ym, ठीक है। तो in general ym is equal to क्या लिख सकते हैं यहाँ पर हम, ym minus one h f of x m minus one comma y m minus one. या इसको इस टाइप से भी हम लिख सकते हैं, जस्ट एम को रिप्लेस कर दे एम प्लस वन से, तो y m plus one is equal to y m plus h f of x m comma y m. तो ये भी एक जनरल फॉर्मूला है, इसको भी यूज कर सकते हो या आप चाहो तो इसको भी यूज कर सकते हो आप। नेक्स्ट मेथड है Euler's modified method, and this method is also known as the Runge Kutta method of second order. और अब इसके पहले जो हमने Euler's Method पढ़ी है, and Euler's Method is also known as the Runge Kutta method of first order. ठीक है, तो डिफरेंशियल इक्वेशन सेम है यहाँ पर, uh, इसी डिफरेंशियल इक्वेशन को हम सोल्व करेंगे Euler's Modified Method की हेल्प से यहाँ पर। ठीक है, डिफरेंशियल इक्वेशन सेम है, इनिशियल कंडीशन हमारे पास सेम है यहाँ पर, और इस डिफरेंशियल इक्वेशन को हम एनालिटिकल मेथड से भी सोल्व कर सकते हैं, टेलर्स और पिकार्ड्स मेथड से भी सोल्व कर सकते हैं। अगर टेलर और पिकार्ड से सोल्व करते हैं तो हमें एक पावर सीरीज के फॉर्म में एक सोल्यूशन मिलता है, तो वहाँ पर हम y की डायरेक्ट वैल्यू फाइंड कर सकते हैं x की वैल्यू पुट कर पुट करने पर, ठीक है। लेकिन Euler's method, Euler's modified method, Adams method, Milne method, यहाँ पर हमें पावर सीरीज के फॉर्म में सोल्यूशन नहीं मिलता है। तो यहाँ पर हम step by step y one, y two, y three means y की वैल्यू फाइंड करते हैं यहाँ पर, ठीक है। और Euler's modified method Euler's method के कंपैरिजन में बेटर रिजल्ट देती है। यहाँ पर हम जो एरर जो हमें मिला था Euler's Method में, इसको हम यहाँ पर मिनिमाइज कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। Euler's Method से हम ऑलरेडी y1 फाइंड कर चुके हैं और उसकी वैल्यू क्या है, y naught plus h times f of x naught comma y naught. इसको हम डिनोट कर रहे हैं y one of one से, मीन्स हम ये पॉइंट फाइंड कर चुके हैं, ये जो डिस्टेंस है यहाँ से तक डिस्टेंस हम फाइंड कर चुके हैं y one of one, ठीक है। अब ये जो हमें एरर जो हमें मिला था, एक्चुअल पॉइंट तो हमारा ये है, तो इस एरर को हम मिनिमाइज कर रहे हैं यहाँ पर। और Euler's Method में हमने सपोज किया था कि this curve, it is our solutions curve is approximated by this line, okay, which is represented by this line. तो अभी देखिए एरर काफी ज्यादा है यहाँ पर, ठीक है। और जैसा मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट अभी डिस्कस किया था जस्ट Euler's Method में कि अगर हमें कर्व का किस भी पॉइंट पर अगर हमें कर्व का स्लोप फाइंड करना है तो आप कर्व की इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट कर दो और उस पॉइंट की वैल्यू पुट कर दो आप, ठीक है। और लेकिन यहाँ पर हमने क्वेश्चन में डायरेक्ट हमें d i by d x दे रखा है यहाँ पर हमें, और उसकी वैल्यू क्या है, f of x comma y. तो अब अगर हमें जैसे कर्व के किसी भी पॉइंट पर अगर हमें स्लोप फाइंड करना है तो उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट को आप पुट कर दो, ठीक है। जैसे हमें फॉर एग्जांपल पॉइंट ए पर हमें स्लोप फाइंड करना है तो पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट क्या है, x naught comma y naught, और ये क्या है, it is the tangent at point A. So point A पर कर्व का स्लोप क्या होगा, f of x naught comma y naught. So point A पर कर्व का स्लोप क्या होगा, f of x naught comma y naught, और ये जो टेंजेंट है उसको हमने एल वन से डिनोट किया है। So L one is tangent at point x naught comma y naught and whose slope is f of x naught comma y naught, right. अब हम पॉइंट सी से अब एक लाइन हम ड्रा कर रहे हैं आ, जो पॉइंट सी से पास पॉइंट सी से पास हो जाती हो और जिसका स्लोप क्या हो, f of x one comma y one of one, right. So it is our line L two, ये हमारी एल टू लाइन है जो पॉइंट सी से पास हो रही है, है ना, और उसका स्लोप है f of x one comma y one of one.
राइट, जिसको हमने रिप्रेजेंट किया है एल टू लाइन से, एल टू से, ठीक। अब हम एल थ्री लाइन ड्रा करेंगे एंड जो पॉइंट सी से पास हो रही है और जिसका स्लोप क्या हो, जिसका स्लोप एल वन और एल टू के स्लोप का एवरेज हो, राइट। मीन उसका एल वन का स्लोप क्या था, f of x naught comma y naught, और लाइन एल टू का स्लोप क्या है, f of x one comma y one of one. तो हम एक एल थ्री लाइन ड्रा कर रहे हैं, इस लाइन एल थ्री जो पॉइंट सी से पास हो रही है और जिसका स्लोप लाइन एल वन और एल टू के स्लोप का एवरेज है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, एल थ्री लाइन का स्लोप क्या है, ये है एल थ्री लाइन का स्लोप। अब हम, अ, वो लाइन ड्रॉ कर रहे हैं जो पॉइंट ए से पास होके जाती हो और जिसका और जो लाइन एल थ्री के पैरेलल हो, राइट। ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट को हम डिनोट कर रहे हैं डी से, ठीक है। तो आ, और ये जो लाइन कौन सी है हमारी, it is our line L, इसको हम डिनोट करते हैं एल से। और लाइन एल जो है वो लाइन एल थ्री के पैरेलल है यहाँ पर, ठीक है। तो हमें पता है दो पैरेलल लाइन का स्लोप क्या होता है, इक्वल होता है। अगर एल थ्री लाइन का स्लोप ये है तो लाइन एल का स्लोप भी यही होगा यहाँ पर, ठीक है। और ध्यान रखें यहाँ पर एल थ्री लाइन के पैरेलल इनफाइनाइट लाइंस होगी, लेकिन वो सिर्फ एक ही लाइन होगी जो पॉइंट ए से पास होकर जा रही हो और जो एल थ्री लाइन के पैरेलल हो, ठीक है। तो अब, अब हम लाइन की इक्वेशन फाइंड कर सकते हैं अगर हमें लाइन का स्लोप पता हो और जिस पॉइंट से पास हो रही हो वो पॉइंट हमें पता हो, तो हम लाइन की इक्वेशन फाइंड कर सकते हैं। और उसका फॉर्मूला ये है, equation of the line passing through the points A comma B and slope is m. Now we can find the equations, equations of line L. So equations of line L, तो यहां से हमें, अ, पॉइंट डी का हमें y कोऑर्डिनेट मिलेगा। ये पॉइंट डी है, इसका x कोऑर्डिनेट क्या है, x1 है, राइट। और y कोऑर्डिनेट क्या है इसका, हमने यहाँ पे सपोज किया है y कोऑर्डिनेट क्या है, y1। ना इक्वेशंस ऑफ लाइन L फार्मूला क्या होता है, y minus b. So y1 minus y naught is equal to m, m is the slope of the line, और इस लाइन का स्लोप क्या है, जो स्लोप एल थ्री का है, और थ्री, और एल थ्री का स्लोप, स्लोप क्या है, ये एल थ्री लाइन का स्लोप है। So we can write 1 by 2 F of x naught comma y naught plus f of x one comma y one of one into x minus x naught. ठीक है, तो ये उस, ये लाइन एल की इक्वेशन है जो कौन, जो किस पॉइंट से पास हो रही है, पॉइंट ए से पास हो रही है, जिसके कोऑर्डिनेट क्या है x naught comma y naught. तो हमने ए और बी के प्लेस पे x naught comma y naught put किया है। तो यहाँ से हमें वाई कोऑर्डिनेट मिलेगा किसका, डी का, और जो क्या है वाई वन है, और एक्स कोऑर्डिनेट क्या है इसका एक्स वन है, इसलिए यहाँ पर हमने लिखा है वाई वन और एक्स वन, राइट। और x one minus x naught it is our h. So you can write y1 is equal to y naught plus x1 minus x naught is h, so you can write h by 2 f of x naught comma y naught plus f of x1 comma y1 of 1. तो हमें इसका y1 पॉइंट डी का y, y कोऑर्डिनेट हमें मिल चुका है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन ये ध्यान है कि यहाँ पर कि जो एग्जैक्ट पॉइंट है वाई वन वो क्या है, वो पॉइंट बी है। तो इसमें ये आपकी क्या है, ये एरर है यहाँ पर। तो ऑब्वियसली यहाँ पर जो यूलर्स थ्योरम से ये जो एरर थी उसको हमने काफी मिनिमाइज कर दिया यहाँ पर, ठीक है। आ, इसी को हम जनरलाइज कर सकते हैं यहाँ पर। Now proceeding, uh, successively we can write y m plus 1 equal to, तो ये, uh, Euler's Modified Method का जनरल फॉर्मूला है, राइट। uh, यहाँ पर आप m is equal to आप m की वैल्यू पुट करते जाइए, m is equal to 0 1 2 3। uh, अगर आप पुट करते हो m is equal to 0, then you get y naught plus h by 2 f of x naught comma y naught f of x1 comma y1 of 1. इस से आप पुट करोगे m is equal to 2 3 4. M is equal to अगर आप 0 पुट करोगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा y1 of 1. तो ये y1 of 1 की वैल्यू आप फाइंड करोगे Euler's Method से। तो ये ध्यान रखिए Euler's Modified Method अप्लाई करने के लिए हमें पहले Euler's Method अप्लाई करना होगी, पहले हमें y1 of 1 की जरूरत होगी यहाँ पर, ठीक है। और ये भी ध्यान रखिए Euler's Method में हमने यहाँ पे एज्यूम किया था, uh, this solution curve is approximated by this line L1, uh, ये हमने एज्यूम किया था Euler's Method में। और Euler's Modified Method में हमने एज्यूम किया है कि, uh, ये सॉल्यूशंस कर्व है ये इस लाइन एल वन एल के द्वारा रिप्रेजेंट हो रहा है। This solutions curve is approximated by this line L in Euler's Modified Method. तो इसमें ये जो एरर है पहले जो Euler's Method में था वो काफी मिनिमाइज हो गई है, ठीक है। और इस, अ, एरर्स को हम और भी मिनिमाइज कर सकते हैं अगर हम नंबर ऑफ इंटरवल इंक्रीज करते हैं तो, ठीक है। तो ये एक जनरल फॉर्मूला है, इसको आप याद रखिए, ओके।